सो स्तारा सीटा देविचो सैंती सीटा फिलहाल जडियाने ओहो पंजाब लोग कॉंग्रेस नू मिलियाने इस वारे जानकारी जडियाज दिती गई है क्योंकि मालवा दी जिगल किती जावे तह एही क्या गया कि कैप्टेन अमरिंदे सिंग दा मालवे देविच जड़ा पर फिल्स जारी किती है जिडिया जी नौ जाट सिखानू जडिया टिकेट देथिया चार एसी पाइचारे ज तें वीच पाइचारे दे लिच थे हिंदु अंधी जड़ा किती जावे तिन पंडित ने दो आगर्वाल ने एक मुसलिम नू जडिया ओहो टिकेट दिया उन् पर जदो लिस्टे देखने हैं ता सब तो वड़ाना जड़ायों कैप्टेन अमरंदर सिंग दाए ते पकी लीडर्स दीजे गाल किती जावें तो तो उसी देखोंगे कि अमरिसर साउ स्वилась तो हरजिंदर सिंग ठेकेदान महल उतारे किया एकशी एक्समेल लेनं तो वी कांघ्रिस तो जड़र्स होके पी लसी देखिने हैं फ्ते गर चूडियां दीगाल किती जावे ता जिंदर सिंग रंदावा न उतारे किती जावे ता अमंधीप सिंग यानिक खरण दीजे गल किती जावे, काफी ज्यादा कह सगदे हैं कि इंपॉर्टेंट सीट है, होट सीट है, ते बीजेपी भी चाओं दी सीगी कि आसी अपना केंडिडेट उतारी है, संयूकता काली दिल भी पूरी कोशिश चार रहे हैं कि वो अपना केंडिडेट जड़ा है, वो पर तो अंदाजी है कि इह जड़ी सीट है, वो पी एल सी नू देती गई है, ते पी एल सी ने थो, यानि कि पंजाब लोग कॉंग्रेस ने तो, कमल दीप सैनी नू उतारे है, ते काप्टेन अमरिंदा सिंह दे काफी करीब भी वी ने, एन नू ए तो टिकेट दिती गई है लुदी आना इस दी गाल किती जावे ते जग मोहन शर्मा, लुदी आना साउथ तो, सतिंदर पाल सिंग ताजपूरी नो जिड़ी है, टिकेट देती गई है, आतमनागर तो प्रेम मित्तल नो दाखा दी जिगाल किती जावे, दमनजी सिंग मोही, एथे दी फाइट भी ज सिंग नो मुखमंतरी दी कुर्सी तो उतार रहा गया, ते उस दो बाद संदीप संदू चेड़े ने, ओहो चन्नी देगर दी विच कह सकते है, या चन्नी ग्रूप दे विच शामल हो गये, ते दाखा तो संदीप संदू नो उतार रही है, कॉंग्रेस ओथे ही जिगाल कित सिंग नो उतार रहा गया, पदो ओर दी काल किती जावे ता तरम सिंग फोजी नो उतार रहा गया, मलेर कोटला दी जेड़े सिट है, यह वी काफी स्यादा इंट्रेस्टिंग है, क्योंकि एथो ओजे कॉंग्रेस दी काल किती जावे रजिया सुल्ताना ने, पर पी एल्सी ने जड़े ने, जड़े डीजीपी सीगे, सापका डीजीपी, इजहार आलम खान, उनना दी पतनी जड़े ने, उनना नो इ सतत दी कहिए, भी सब्सी ने काफी सानाा समाना दी जड़े है, अभे सुरेंद सिंग्धेर की अनुव तार या गया है यानी कि यह बाई ना जढ़ने और अउना राख दियान वीच नामादा एलान क्याप्टेन सो किमें टकर कैप्टन अमरंदर सिंग जड़े उस्यासी तोरते कॉंग्रस नो देन जा रहे ने देखो बाई ते गिंती ते जड़े मीदवार रहे ने अज अलाने ने सो बीजे पी किमें इन्हों मीदवार नो समर्थन करेगी किस तरह एंटी इंकम ऐसी कम करेगी वकफफ़ रहे पर सब तो वड़ी चिनोती नितकाही रहेगी कि एंटन कैप्टन अमरंदर सिंग पूरे की ते परेना दिया हमख्याली पाड़िया बीजे पी केंदी है कि साड़े चार साल कॉंग्ररस नहीं दके तक नहीं तोरे है बिल्कुल देखो, हुन कैप्टन अमरिंदर सिंग कॉंग्रेस दा हिस्सा नी रहे ते ओ हुन सचाइयां कह सकते हैं कि दावा कर रहे ने हैं, ओ कह रहे ने हैं कि मैंनू कई थामाते कारवाई नहीं कर देती गई, अज गालाई 42 नेम सी, जेडे कॉंग्रेस दे अजे हैं कि देडिर्स ना सोणिया गांधी को लेके या सी, जथो डोजयर डिते गए वधो लगाई नहीं सी, अधो सोणिया गांधी थाज वन पुछे सिंग पुछ्छवाई करां, ती मैंनू रोक दिता गया। तो कैप्टेन अमरंदर सिंग आज जरना चीजान दी सचाई जड़ी है ओहो दासरे ने ते दावा कारेने के जाए चन्नी ता मामला हो वे क्योंकि पंजाब दे जड़े मुख मंत्री ने चलंजी सिंग चन्नी हो ना ते मीटू मामले देवेच काफी जादा कॉंट्रोवर्सी देवेच रहेने उसनों लेके भी आज कैप्टेन अमरंदर सिंग कि मैं उस वेले चन्नी तो पुछिया सिगा कि आखेर तुसी आजिहा किता है तो तुसी माफी मंगो नहीं ता मैं थो नों क्याबिनेट तो बाहर कार दूंगा ते उस वेले चन्नी ने अपनी गल्ती मनी सी यह दावप कार रहे हैं कि आपूरो تھे चन्नी ने उस वेले अपनी गल्ती मनी सी ते माफी जेड़ी है ओ महिला ओफिसर तो अणना ने मंगी शी एही कार्णा है कि उनना थे कोई कारवाही जेड़ी है नहीं किति गए क्योंकि ए महिला ओफिसर ने उननानों माफ कर देता सि यह जानकारी जड़ी आज कैप्टेन अमरेंदर सिंग ने दिती है यानि कि पामे उनना वलो यह क्या गया है कि जड़े ब्याली कॉंग्रेस लीडर्स दी जानकारी सोनिया गांधी नो दिती सी गी उनना दे ना मैं हले जग जाहर नहीं करूंगा यह उनना वलो साफतोर ते क् साथे चार साल पामे बार-बार हुन कॉंग्रेस लीडर्स कहने कि कैप्टेन अमरेंदर सिंग बीजेपी दे इशारय नहीं नच रहे है उसनों लेके कैप्टेन अमरेंदर सिंग एक केहरे कि मेरी जड़ी हाइप कमांड है और ना ने कई बनने मैं कहीं थे कारवाई कर दा पर सेंट वादे जड़ें पूरे कार चुक्या ते कई जड़ियां कारवाई यां नहीं कार पाया ते उस दे पिछदा की कारण सी वो ठीक है पर कैप्टेन अमरेंदर सिंग पंजाब दे ओस्वेले मौख मंत्री सी सो कॉंग्रस दे मौख मंत्री नहीं सी पर नितिका हमता स तारे ने सियासी तो औरते ना दा प्वेख कि में देख दियो बड़ी मशक्कते ना उमीदवारा नो करनी पायेगी कैप्टेन अमरेंदर सिंग दे एक पासे साड़े चार साल दा वो वकफा जिसनू लेके बीजेपी ने सवाल चुके कैप्टेन उसनू उपलब्द दस रह देखो कहना गलत नी होगा किशन चुनौती बहुत वड़ी है क्योंकि जे गलकिती जावे बीजे पी दी हालाकि उनना कुल एक्सपीरियंस नहीं है बहुत ज्यादा क्योंकि महस्ते ही सीटां ते जड़े लड़ते रहेने पर काप्टेन अमरेंदर सिंग कुल एक्सपीरिय देखो क्योंकि एक अमरेंदर सिंग देनार खड़े हुए नसर आउन गे इसनों लेकि कैप्टन अमरेंदर सिंग वलू एदाववे किता गया कि जदो कोड ओफ कंड़क्ट लगजेगा उससो बात उसी देखो कि कि मह जड़े सीनियर लीडर्स ने ओहो पी एलसी जोई पात देखो कि किस तरह लीडर्स जड़े ने ओहो पी एलसी देवेचे ओंदेने नाली जो पुछा गया कि कॉंग्रेस जड़ी पहली लिस्ट आई है जड़े वेचे चासी उमीदवारां नामदा एलान किता है उसनों किस तरह देख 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 दो तो अनने क्या कि एह लि नादे वेच देखना ओवेगा कि होर केरे नामदा एलान जड़े है ओव बीजेपी कर दी है ओव पी एलसी कर दी है क्योंकि एह महागट बंदन किस तरह 117 सीटा तेस वार लड़ लड़ा है इससे सब्दिया नजरां जड़ियाने ओहो जरूर पनिया हुए ने नितिका कि एसनों 80 सपस्ट दा ओरते मान सक देया कि कैप्टन अमरंदर सिंग गट जोड़ दे मुख चेरे नों लेके जिते वड़े सिस्पेंस ने हाला कि कैप्टन अमरंदर सिंग बहुत काट सीटा दे लेक्शन लड़ रहे ने पजाब फीसों तो बद बीजेपी रहे है देखो किशन ने बहुत जल्द बाजी होए कि कि सीएम दा चेहरा इस मागट बंदन जो कौन बनेगा क्योंकि जदो आसी बीजेपी दे लीडर्स ना गल कर दें सीनियर लीडर्स नाल तो वी कहन देने कि आसी सीएम फेस दे नाल नहीं उतरांगे चोना दे वेच्छ कैसला तेनों पार्टियां लेंड गया